हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel certain study material में। और यहाँ पर देखिए आपके Placement और Job से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सभी Students को ध्यान से देखना है। ये जो अपडेट करना है ये आपको यूराइज पर करना है। ऑटोमेटिक ही आपको क्या होगा, देखिए कभी भी आपको यहाँ पर बुला लिया जाएगा। और यहाँ पर कैसे बुलाया जाएगा ये पूरा का पूरा प्रोसेस मैं यहाँ पर आपको एकदम स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर आपको डिस्कस करेंगे, ठीक है। और देखिए ये जो है एकदम जेन्युइन Job होगी। आपके Placement यहाँ पर देखिए जो जितने भी Placement आते हैं उससे आप उससे सिलेक्टेड होंगे। और जो भी आप डायरेक्टली क्या है आप जाकर इंटरव्यू दे सकते हैं। जल्दी से देखिए सभी Students को यूराइज पर ये आपको अपडेट जो है, ये जो अभी मैं प्रोसेस बताऊंगा उसको कर लेना है और उसे सबमिट कर देना है ताकि आपका जो जितना भी डाटा है वो आपकी company के पास पहुंच जाए और उसके बाद आपका सिलेक्शन प्रोसेस होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से प्रोसीजर चलने वाला है। अब यहाँ पर देखिए यूराइज पर सबसे पहले जो आ, ये अपडेट आया है ये हम आपको यहाँ पर चलते हैं लेकर किस प्रकार से करना है। इससे पहले एक चीज़ और बता दें सभी Students को कि यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, जाकर भविष्य का J.E चैनल पर ज्वाइन हो जाना है। क्यों, यहाँ पर देखिए मैं अभी बताता हूँ, ठीक है। भविष्य का J.E चैनल पर सभी Student जाकर ज्वाइन हो जाइए। वहाँ से आपको पूरा का पूरा भी जो मैं प्रोसेस यहाँ पर आपको जो भी प्रोसीजर बताऊंगा उसे आप लोग वहाँ पर सेंड कर सकेंगे। और ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों ही तरह से आपके रिज्यूमे जो है वो आपका एकदम कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है, सेंड हो जाएगा। तो चलते हैं यहाँ पर देखिए आज के प्रोसेस पर और स्टेप बाय स्टेप एकदम करके दिखाते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर देखिए आपको यूराइज यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप देखिए एकदम बेसिक्स यहाँ पर आपको डिस्कस करेंगे, ठीक है। एकदम बेसिक्स यहाँ पर आपको डिस्कस करेंगे ताकि सभी Students को एकदम यहाँ पर समझ में आ जाए, एकदम क्लियरली क्लियरली एकदम देखिए आपको स्टेप बाय स्टेप आप कर सकें। तो देखिए सबसे पहले आपको यूराइज यहाँ पर क्या करना है, ये देखिए फर्स्ट ऑप्शन जैसे मैंने यू आर आई डाला है तो यहाँ पर क्या है आपका फर्स्ट वाला ऑप्शन जो दिख रहा है यूराइज, या आप पूरा भी यहाँ पर फिल कर सकते हैं। उसका सर्च बार जो ये ऑप्शन दिख रहा है इस पर आप क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर देखिए मैंने सर्च किया तो फर्स्ट वाला जो ये ऑप्शन दिख रहा है आपको, ये वाला देखिए फर्स्ट वाला जो आपका साइट है ये आपको ओपन कर लेना है, student लॉगिन वाला। तो इस पर मैं प्रेस कर देता हूँ। देखिए प्रेस करने के बाद आपको इस तरह से कुछ इंटरफेस आपका ओपन हो जाएगा। देखिए आपका लोड हो रहा है, ये देखिए इस टाइप से आपका इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर क्या करना है, देखिए यहाँ पर आपको यूजर आईडी डालना है और इंटर कर देना है पासवर्ड को, और आपको लॉगिन कर देना है। यहाँ पर जो लॉगिन का ब्लू कलर का जो ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर लॉगिन कर देना। चलती है यहाँ पर चलते हैं, हम आपको करके दिखाते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए आपको इस तरह से इंटरफेस नज़र आएगा। यहाँ पर देखिए क्या है आपका, यहाँ पर ब्रांच लिखा होगा। यहाँ पर आपका देखिए जिस ट्रेड से हैं वो आपका लिखा होगा, यहाँ पर आपका इनरोलमेंट दिया होगा यहाँ पर। तो देखिए आपका यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा डैशबोर्ड, ये आपको फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है डैशबोर्ड आपको देखने को मिल रहा है, पूरा का पूरा डैशबोर्ड में आपको यही चीज़ आप आपको देखने को मिलेगी। नेक्स्ट आपका एग्जामिनेशन और देखिए थर्ड है Placement. इस पर जो Placement वाला ये जो ऑप्शन है इस पर ही क्या करना है, आपको प्रेस करना है। तो चलते हैं यहाँ पर देखिए Placement वाले ऑप्शन पर मैं प्रेस करता हूँ और स्टेप बाय स्टेप आपको यहाँ पर दिखाएंगे। और जितना भी प्रोसीजर मैं बता रहा हूँ ये आपको क्या करना है, भविष्य का J.E चैनल पर देखिए अभी मैं आपको बताऊंगा कि क्या करना है वहाँ पर जाकर। तो देखिए यहाँ पर चलते हैं, अब इस पर वाले पर हम ऑप्शन पर प्रेस करते हैं। उसके बाद यहाँ पर देखिए जैसे ही हम क्या करेंगे Placement वाले ऑप्शन पर यहाँ पर देखिए Placement वाले जब ऑप्शन पर हम यहाँ पर क्लिक कर दिए हैं तो इस टाइप से कुछ आपको इंटरफेस नज़र आएगा। ये देखिए आपको पूरा का पूरा शो हो रहा है। अब देखिए यहाँ पर क्या है, आ, आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है Job Urise job portal. आपको देखिए अब Job पोर्टल जो है यहाँ पर देखिए डैशबोर्ड में आपका यहाँ पर क्या करना है, आपको रिज्यूम अगर बिल्ड करना है, उसके बाद उसका Job से रिलेटेड नोटिफिकेशंस आपका अगर आपको यहाँ पर या आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, सेकंड वाले Job नोटिफिकेशन पर, ठीक है। और अगर आप अपना रिज्यूम बनाना चाहते हैं, नहीं बना हुआ है, तो आप यहाँ से बिल्ड कर सकते हैं। तो चलते हैं यानी सेकंड वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक करना है क्योंकि हमें अप्लाई करना है Job Job को। तो देखिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस वाले ऑप्शन पर फाइनली यहाँ पर प्रेस कर देते हैं। तो जैसे ही यहाँ पर देखिए हम प्रेस करें, यहाँ पर देखिए सारा का सारा डाटा जो यहाँ पर है ये आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए टेन कंपनीज आप इंटर कर सकते हैं, इंटर आप Job ले सकते हैं, ऑनलाइन कैंपस है ये। और देखिए यहाँ पर हम आपको एकदम स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कौन कौन सी कंपनी आपको अप्लाई अप्रूवल दे रही है। तो यहाँ पर सर्च कर सकते हैं, जो भी इससे रिलेटेड होगा वो आपका आ जाएगा। एज की अगर हम बात करें तो एज यहाँ पर देखिए क्या है, मिनिमम एज आपकी सेवनटीन है और मैक्सिमम एज ट्वेंटी फोर है। और फीमेल कैन अप्लाई, देखिए यहाँ पर क्या है, बैकलॉग not allowed, ठीक है। अब यहाँ पर सारा का कुछ आपको यहाँ पर पढ़ लेना है। company नेम की अगर हम बात करें तो company नेम यहाँ पर आपको देख दिखने को मिल रहा है Ultratech. Ultratech ही देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट company है भी। और नेक्स्ट है आपका विप्रो लिमिटेड। विप्रो देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है विप्रो भी। और देखिए आपको पूरी कंपनियां पहले हम यहाँ पर शो कर देते हैं, उसके बाद आपको यहाँ पर देखिए टेक्स्ट को है, तो टेक्स्ट company जो है ये भी बहुत ही फेमस है। ऑल पॉलीटेक्निक्स को एक Placement देती है ये company, placement cell D R S Soni, ठीक है। और नेक्स्ट हम अगर बात कर लें तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है जो पास आउट रिक्वायरमेंट है, ये पास आउट वालों के लिए, जैसे Tata Motors हो गया, पंत नगर हो गया, ये आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। और नेक्स्ट पर आप क्लिक करके आप और भी यहाँ पर स्टडी कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे अप्लाई कैसे करना है। तो देखिए अप्लाई की अगर हम बात करें देखिए अगर आपका अभी तक क्या है रिज्यूम अपलोड नहीं हुआ है तो यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन मैंने बताया था, रिज्यूम बिल्डर और Job नोटिफिकेशन। Job नोटिफिकेशन को मैंने यहाँ पर आप सभी को डिफाइन कर दिया है कि किस टाइप से यहाँ पर जो जितनी भी कंपनियाँ हैं उनकी नोटिफिकेशंस को मैंने शो कर दिया है। अब यहाँ पर रिज्यूम बिल्ड करके हम उसे अपलोड कर देते हैं, अप्रूवल देखते हैं कब तक आएगा। तो यहाँ पर आपको ये स्टेप कर लेना है। देखिए फर्स्ट वाले पर क्लिक करेंगे, फर्स्ट वाले पर क्लिक करके हम रिज्यूम अपना बिल्ड कर लेंगे, उसके बाद हम रिज्यूम को सबमिट कर देंगे। तो चलते हैं यहाँ पर देखिए इस वाले पर ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। जैसे ही हम वहाँ पर फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे रिज्यूम बिल्डर वाले पर, रिज्यूम बिल्डर वाले पर, तो देखिए इस टाइप से इंटरफेस आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पर देखिए please fill your resume carefully, ठीक है। तो रिज्यूमे केयरफुली यहाँ पर हमको फिलअप कर देना है। उसके बाद अपलोड कर देंगे। यहाँ पर जो ऑप्शन दिख रहा है आपको देखिए ये जो print resume and upload resume, तो प्रिंट कर लेंगे, अपने पास रख लेंगे और यहाँ पर अपलोड कर देंगे अपना रिज्यूम। तो देखिए यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर देखिए आपको कैंडिडेट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। और यहाँ पर देखिए इस टाइप से इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। कैंडिडेट इन्फॉर्मेशन में कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देखिए यूजर आईडी आपको यहाँ पर शो होगी, इनरोलमेंट कैंडिडेट का शो होगा, रोल नंबर जो कि जीकप का, कैंडिडेट नेम शो होगा और इंस्टीट्यूट कोड शो होगा, कोर्स एंड ब्रांच शो होगा, जैसे कि यहाँ पर देखिए मैकेनिकल इंजीनियर। अब यहाँ पर देखिए बैच आपका कौन सा बैच है, 2020 का बैच। करंट सेमेस्टर की अगर बात करें तो फिफ्थ सेमेस्टर इन student का शो हो रहा है, ठीक है। तो देखिए हम स्टेप बाय स्टेप आपको करके दिखाते हैं। तो देखिए इस टाइप से आपको एकदम ये आपको फिल फिल फिलअप आपका होगा। और इसके बाद हम चलेंगे नेक्स्ट। यहाँ पर देखिए जैसे ही स्क्रॉल डाउन करेंगे उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट जो इंटरफेस शो होगा वो इस टाइप से शो होगा, पर्सनल डिटेल्स, ठीक है। पर्सनल डिटेल्स में यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ, personal personal details, resume details, semester year detail, previous qualification details, apprenticeship details, ठीक है। अप्रेंटिसशिप भी आप यहाँ से कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्या है 19 ईयर, यहाँ पर आपको देखिए पूरा का पूरा मतलब डीओबी शो हो जाएगा, ठीक है। मैंने इसको सिक्योरिटी पर्पज से इसको आ, एकदम हटा दिया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आप अपना फिलअप कर लेंगे, नहीं फिलअप है तो यहाँ पर मेल आपका फिलअप होगा पहले से ही। तो चलते हैं नेक्स्ट। यहाँ पर देखिए क्या है, यहाँ पर फादर ऑक्यूपेशन, मदर ऑक्यूपेशन में यहाँ पर क्या है, सारे ऑप्शन जब जैसे ही आप स्क्रॉल डाउन करेंगे नीचे की ओर, ठीक है, तो इस टाइप से देखिए इन सभी को फिलअप करना होगा कि क्या सेपरेटेड हैं आप, ठीक है, मदर से या लैंग्वेज नोन, यहाँ पर देखिए लैंग्वेज को आपको सिलेक्ट करना है। इसी प्रकार से यहाँ पर इनकम भी आपको यहाँ पर फिलअप करना है, ठीक है। और यहाँ पर टोटल फैमिली मेम्बर्स को यहाँ पर फिलअप करना है, कितने मेम्बर्स हैं, होम टाउन आपका क्या है उसको फिलअप करना है, इस फिजिकल चैलेंजेज क्या है इसको फिलअप करना है, और इसी प्रकार से आपको यहाँ पर फिल कर देना है। अब हम नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट एंड लास्ट यहाँ पर जो अपडेट है, सॉरी आपका नेक्स्ट एंड लास्ट जो डिटेल्स है वो है मेलिंग डिटेल्स, ठीक है। तो मेलिंग डिटेल्स में बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपको एकदम क्या है कंपलसरी है। यहाँ पर आप अपना एड्रेस यहाँ पर फिलअप कर देंगे, पिन कोड क्या है, कंट्री क्या है। कंट्री सिलेक्ट करने के लिए आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल रहा है, यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं इंडिया, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए सिलेक्ट यहाँ पर आ, आप कर सकते हैं अपना स्टेट, यहाँ पर यूपी आपको देखने को मिल जाएगा, हर एक स्टेट आपको देखने को मिल जाएगा। आप यूपी से हैं तो यूपी सिलेक्ट कर लेंगे। अब हम चलते हैं यहाँ पर देखिए नेक्स्ट है आपका डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट एंड सिटी यहाँ पर आपको देखिए फिलअप करने को आ जाएगा ऑप्शन, तो यहाँ से आप उसको भी सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है देन Make sure fill all details which are mark mark as, ठीक है। जो जितने भी आ, ये मार्क दिख रहे हैं आपको इस स्टार टाइप के, इनको क्या करना है, एकदम फिलअप कर देना है डिटेल्स को, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए लिखा हुआ है सबमिट रिज्यूम, सबमिट कर देना है रिज्यूम को और यहाँ पर सबमिट करके ही क्या करना है, आपको अपलोड कर देना है, या आप सबमिट जैसे ही करेंगे आपका जो रिज्यूमे है ये आपका ऑटोमेटिक ही डिडक्ट हो जाएगा, ठीक है। और ऑटोमेटिक ही आपको देखिए आपके पास मेल आ जाएगा, आपके एड्रेस या पिन कोड या जितना भी आप डिटेल्स भरे हुए हैं, ठीक है, उसके थ्रू ही क्या है आपको एकदम सिलेक्ट कर लिया जाएगा, ठीक है, और जो इनकम होगी वो आपको दिया जाएगा। तो आप देखिए अगर आपको ठीक लग रहा है या बहुत सी कंपनियां देखिए Tata Motors वगैरह, मैंने सब कुछ यहाँ पर आपको डिटेल्स में बता दिया है। जो कंपनी आप अच्छी लग रही हैं आपको, आप उसे सिलेक्ट कर सकते हैं और वहाँ पर आप जॉब कर सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं यहाँ पर कुछ समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आप, आप अपना प्रिंट करके रख सकते हैं और अपलोड कर देंगे रिज्यूम को, तो वहाँ से आपको आपका रिज्यूम अपलोड हो जाएगा और सभी कंपनियों में जितनी भी डिटेल्स दी हुई थी और उसके बाद आपको आपका जो प्रोसीजर है सिलेक्शन प्रोसीजर वो आपको बता दिया जाएगा। तो यहाँ पर देखिए अगर आप सभी को ये समझ में आ गया, और देखिए ये तो हो गई ऑनलाइन, ऑनलाइन की मैंने आपको बात बता दी। और सभी Students क्या करेंगे, देखिए भविष्य का J.E चैनल पर जाके ज्वाइन हो जाएंगे, क्योंकि वहाँ पर ही क्या है ऑफलाइन वाला प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। ऑफलाइन वाला प्रोसेस क्या है, आपको देखिए अगर आपको जॉब चाहिए तो अगर यहाँ पर देखिए जॉब चाहिए तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, जो भविष्य का J.E चैनल है उस पर हम कॉन्टैक्ट नंबर आपको दे देंगे। वहाँ पर क्या करेंगे, आप अपना रिज्यूमे देखिए आप अपना रिज्यूमे वहाँ पर दे देंगे। उसके बाद देखिए जो कंपनी है वो वहाँ पर मैं उसको अपलोड कर दूँगा, वहाँ पर भेज दूँगा। तो और देखिए यहाँ पर पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये ये आपको सैलरी आपको मिलेगी, ठीक है, मंथली। आपका जो रेंट है वो आपका फ्री ऑफ कॉस्ट होगा। और देखिए जितना भी आपका मेस का है वो भी आपका फ्री ऑफ कॉस्ट कॉस्ट होगा। तो जितने के ये अगर डिटेल्स आपको सारा कुछ जितना भी है समझ में आ गया है और उम्मीद करते हैं आप, I hope आप सभी को समझ में आ गया होगा। तो अगर आपको कोई भी डाउट है, कोई भी आप आ, इस कमेंट बॉक्स में आप शेयर कर सकते हैं, कोई भी डाउट है या आपको कोई इससे रिलेटेड कोई भी आ, आस्क करना है क्वेश्चंस, कोई क्वेरीज हो तो आप पूछ सकते हैं। तो thanks for watching this video, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।